आइए देखते हैं कि middle term factor कैसे solve किया जाता है आपको दो नंबर सोचना है multiply करने पर 20 आना चाहिए और add करने पर 9 multiply करने पर 20 और add करने पर 9 तो वो नंबर होगा 5 और 4 9 और 5 इंटू 4 20 इसलिए 9 की जगह पर लिखेंगे 5 प्लस 4 फिर x और 20 उतार देंगे फिर x square प्लस bracket खोल देंगे 5 x 4 x plus 20 अब इन दोनों में क्या common होगा x x common ले लेंगे टेक्स प्लस 5 इसमें से 4 common ले लेंगे टेक्स प्लस 5 अब ये दोनों x प्लस 5 फिर common हो जाएगा लिखेंगे x प्लस 5 और ये जो बाहर है x प्लस 4 इसको एक साइड में लिख देंगे ये हो गया middle term factor